Hello friends, I am Harish Dembla from Accurate Fortune Astrology. दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएँगे कि यदि Gemini Ascendant में Sun Second House में आ जाएँ, यानी कि मिथुन लगन में अगर सूर्य देव द्वितीय भाव में विराजमान हो जाएँ तो हमें किस तरह के फल दे सकते हैं। देखिए दोस्तों, सूर्य देव तीसरे घर से आ रहे हैं एंड सूर्यदेव अग्निकारक हैं और जो दूसरा घर है मिथुन लगन में वो चंद्रदेव का है, यानी कि मून का है। And moon is a watery planet, water sign है, चार नंबर sign वाटर sign है और सूर्यदेव अग्निकारक हैं। और फिर तीसरे घर से भी आ रहे हैं। मिथुन लगन में सूर्यदेव एक पराक्रम के घर को रिप्रेजेंट करते हैं, मेहनत के घर को रिप्रेजेंट करते हैं। मेहनत का घर है तीसरा घर जिससे सूर्यदेव आ रहे हैं, और भागदौड़ का घर है, सेल्स मार्केटिंग का है, यंगर सिबलिंग्स का है, और पराक्रम का है, और एडवर्टाइजमेंट्स का है, मार्केटिंग का है, हॉबीज का है, और हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स का है, यानी कि ओरल या रिटन कम्युनिकेशन का है। और दूसरा घर भी स्पीच पैटर्न का है जिसमें सूर्यदेव आ रहे हैं, हमारी फैमिली का है, यानी कि परिवार का है, पेरेंटल फैमिली का है बेसिकली, और हमारे एसेट्स का है या सेविंग्स का है, फैमिली एसेट्स या हमारी अपनी सेविंग्स, उसका ये घर है। और दूसरे घर का संबंध हमारे स्पीच के पैटर्न से है, और दूसरे घर का संबंध वेल्थ से है और हमारे अर्ली चाइल्डहुड से है। तो जब भी कोई अग्नि का planet दूसरे घर में बैठ जाता है तो वैसे ही थोड़ा सा झंझट पैदा हो जाता है, यानी कि थोड़ी सी ईगो इश्यूज फैमिली के साथ हमारी रह सकती हैं, थोड़ा बहुत एग्रेशन रह सकता है। दूसरा, यहाँ पर दूसरे घर को अगर हम आ, अपने अंगों को देखें तो दूसरा घर हमारे फेस को रिप्रेजेंट करता है, आईज को, दांतों को, यानी कि ओवरऑल नाक है हमारी, दांत है, फेस है, इनको रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर क्योंकि सूर्यदेव रोशनी के कारक हैं और एक वाटर sign में आ गए हैं, तो हमारी आई साइट में थोड़ी दिक्कत यहाँ दे सकते हैं, आई साइट में दिक्कत दे सकते हैं। अगर सूर्य के साथ केतु जैसे planet बैठ गए तो ज्यादा दिक्कत हो जाएगी, आईज की सर्जरी वगैरह का भी डर रहता है।
और लेकिन ये तो हेल्थ की बात हो गई। तो ज़्यादातर सूर्य देव के यहाँ बैठने से आई साइट में, खासकर राइट I में थोड़ी वीकनेस आ जाती है और केतु जैसा planet बैठ जाए या शनि जैसा planet बैठ जाए तो फिर सर्जरी वगैरह के भी योग बनते हैं। और अगर हम वेल्थ को असेस करें यहाँ पर तो वेल्थ के मैटर्स में ये अच्छी पोजीशन है। आदमी पराक्रम से, मेहनत से अपनी वेल्थ एक्यूमुलेट कर लेता है। और कई बार यहाँ देखा गया है कि इंसान फैमिली बिजनेस को भी ज्वाइन करता है, क्योंकि पिता, सूर्य पिता को रिप्रेजेंट करते हैं और पराक्रम यानी कि सेकंड हाउस में है इंसान के अपने चार्ट में, जो उसका पराक्रम है वो दूसरे घर में आ रहा है, दूसरे घर से पराक्रम करेगा, दूसरा घर फैमिली बिजनेस का है तो फैमिली बिजनेस में भी आप आ सकते हो, या पिता की सपोर्ट आपको मिल सकती है, पिता की हेल्प वगैरह से आप अपना बिजनेस खड़ा कर सकते हो। आपकी फैमिली ने भी काफी मेहनत मुशक्कत के साथ ही अपने एसेट्स बनाए होंगे, पिता ने मेहनत बहुत की होगी और एसेट्स क्रिएट किए होंगे इस पर्टिकुलर पोजीशन में। और यहाँ पर हम देखें तो कुछ इनहेरिटेंस का योग भी बनता है, यानी कि यहाँ सूर्य की दृष्टि आठवें घर पे है, आठवें घर से हम जो है जॉइंट एसेट्स अपनी वाइफ के साथ या इनहेरिटेंस या अदर्स एसेट्स भी देखते हैं। तो कुछ प्रॉब्लम फेस करके, कुछ मेहनत करके आपको यहाँ पर इनहेरिटेंस वगैरह का भी योग बनता है। लेकिन वेल्थ एक्यूमुलेशन में मेहनत बहुत करनी पड़ती है। यहाँ पर यंगर सिबलिंग्स भी यहाँ पर हेल्पफुल हो सकते हैं आपके, आपके एसेट्स क्रिएट करने में। और ऐसा भी देखा गया है कि यंगर सिबलिंग्स के घर का लॉर्ड जब फैमिली के घर में आके बैठ जाए तो आपके जो यंगर सिबलिंग्स है उनका इंटरेस्ट रहेगा, यानी कि आपकी फैमिली के एसेट्स पे यंगर सिबलिंग्स का ज़्यादा इंटरेस्ट रहेगा और हो सकता है वो बेनिफिट भी ज़्यादा ले जाएं आपसे। रीजन बीइंग थर्ड हाउस हमारे यंगर सिबलिंग्स का, यंगर सिबलिंग्स के घर का लॉर्ड अगर फैमिली की वेल्थ पे ही बैठ जाए तो it is clearly indicated कि उनका इंटरेस्ट फैमिली एसेट्स में ज़्यादा है और वहां उनका डेरा जमा हुआ है, उनका फोकस है और वो ले जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर तीसरा घर सेल्स मार्केटिंग का है, तो सेल्स मार्केटिंग में यहाँ आप अच्छा काम कर सकते हो या वो आप में एक गुण हो सकता है। आपकी स्पीकिंग जो पैटर्न है, स्पीच पैटर्न है, वो भी एक अथॉरिटेटिव होगा, उसमें बल होगा, कॉन्फिडेंस होगा।
यानी कि लाउड होगा, कॉन्फिडेंस नहीं कह सकते क्योंकि यहाँ कॉन्फिडेंस में तो थोड़ी कभी कभी कमी देखी गई है, लेकिन आपका जो बात करने का तरीका थोड़ा सा लाउड हो सकता है। और चंद्र और सूर्य ये मित्र planet है, तो ये कॉम्प्लीमेंटिंग पोजीशन है, बुरी पोजीशन नहीं है। बस यहाँ मेहनत का भाव मिलता है, पराक्रम का भाव मिलता है, भाग दौड़, सेल्स, मार्केटिंग, कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन में बाद में अच्छा होगा, कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होंगी इस नेटिव की। बुध और सूर्य में भी मित्रता है, सूर्य और चंद्र में भी मित्रता है, तो यहाँ मित्रता वाले प्लैनेट्स इकट्ठे हो रहे हैं, तो यहाँ पर ये प्लेसमेंट सपोर्ट ही करेगी किसी भी तरीके से इस नेटिव को। और दोस्तों यहाँ पर अगर कोई मैलेफिक इंपैक्ट है तो फिर खराबी है। यहाँ पर शनि बैठ जाए, केतु बैठ जाए, राहु बैठ जाए, तो यहाँ पर फिर बड़ी परेशानी हो जाती है। एक तो पराक्रम के घर का मालिक बैठा हुआ है, फिर आपको केतु सक्सेस नहीं लेने देता, सेविंग्स में हर्डल्स पैदा करता है, आपके जो फैमिली एसेट्स हैं वो भी नेग्लिजिबल होंगे, ना के बराबर होंगे, और मेहनत करने में भी आपको काफी मुश्किलें आएंगी। शनि बैठ जाए तो भी आपके जो प्लान्स हैं वो डिले होते रहेंगे, और जो सेविंग्स है वो बड़ा ही ग्रेजुअल होगी, उसमें ऑब्स्टेकल्स आएंगे। और ऐसे ही अगर राहु बैठ जाए तो भी एक ग्रहण योग बनाता है, केतु राहु तो ग्रहण योग ही बनाते हैं सूर्य के साथ बैठ के, मतलब सूर्य ग्रहण बना देते हैं। तो जितनी नजदीक ये प्लैनेट्स होंगे राहु और केतु, उतनी ज्यादा परेशानी यहाँ पर रहेगी। और ये ग्रहण योग 35 साल तक तो इंसान को सेटल नहीं होने देता। हालांकि ऐसा नहीं है इंसान पैसा नहीं कमाता, पैसा कमाता है, लेकिन सेटल नहीं होता, यानी कि इस्टेब्लिश नहीं हो सकता। 35 साल के बाद ये ग्रहण योग जो है खुलना शुरू होता है, उसमें उसके बाद धीरे धीरे आदमी अपने प्रोफेशनल लाइफ में इस्टेब्लिश होता है। तो ये वाली सिचुएशन बनती है जब कोई एनिमी प्लैनेट्स बैठ जाए, और अगर कोई फ्रेंडली प्लैनेट्स बैठ जाए तो बहुत अच्छा है, यानी कि चंद्र बैठ जाए तो ये बहुत ही ऑस्पिशियस हो जाएगा, ये करोड़ों रुपए का चार्ट हो जाएगा। गुरु बैठ जाए, मंगल बैठ जाए, मंगल बैठने से अग्नि तत्व तो बढ़ जाएगा, थोड़ा सा कलह क्लेश बढ़ जाएगा परिवार में, लेकिन पैसे के मामले में और पर्टिकुलरली पैसे में भी प्रॉपर्टीज के एसेट्स में इंसान ब्लेस्ड रहेगा। और गुरु बैठ जाए तो आदमी एडवाइजरी के कामों में आ जाएगा, सरकारी नौकरी में आ जाएगा, सरकार से बेनिफिट्स लेगा।
और ऐसे ही सूर्य के साथ बुध जो ज़्यादातर रहता है, अगर बुध भी आ जाए तो भी बहुत ही ऑस्पिशियस हो जाएगा। यानी कि इंसान अच्छा पैसा कमाएगा और अच्छा जोड़ेगा। तो इंसान का इंक्लिनेशन परिवार की मदद करने के लिए भी रहेगा और परिवार की हेल्प भी इंसान को मिलेगी। छोटे भाई बहनों के साथ भी संबंध अच्छे रहेंगे। अगर सूर्य के साथ बुध बैठ जाए, बुध लगन का मालिक है और सूर्य छोटे भाई बहनों का मालिक है, इकट्ठे आ गए, मित्र प्लैनेट्स हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत तब होती है जब ये प्लैनेट्स जिस नक्षत्र में बैठे हुए हैं, उस नक्षत्र का लॉर्ड खराब बैठ जाए। इस चीज़ को बहुत समझने वाली बात है। या चंद्र खराब बैठ जाए, जो कि डिस्पोजिटर है। डिस्पोजिटर में आपने आगे से एक planet को नहीं देखना, राशि के लॉर्ड को, डिस्पोजिटर में आपने ये नक्षत्र के लॉर्ड को भी देखना है। चंद्र अगर खराब बैठ जाए तो यहाँ पर परेशानियाँ बढ़ जाएँगी। परेशानियाँ किसमें बढ़ेंगी? पैसे में बढ़ेंगी, परिवार में बढ़ेंगी परेशानियाँ, बीमारी में बढ़ेंगी, मेहनत का फल मिलने में देरी रहेगी। स्पीच पैटर्न खराब हो जाएगा, आप अपनी बातचीत से ही अपने लिए ऑब्स्टेकल्स पैदा कर लेंगे। अगर चंद्र कहीं खराब बैठ गया तो, या आपके पास कुछ आ भी जाता है तो भी आप खुश नहीं रहेंगे। चंद्र छठे, आठवें, बारहवें में आ गया, नीच का आ गया, तो ऐसी पोजीशन हो जाएगी। और अगर नक्षत्र का लॉर्ड, यानी कि यहाँ तीन नक्षत्र मिलते हैं, पहला नक्षत्र पुनर्वासु है जिसका एक ही चरण है, चौथा चरण। दूसरा जो नक्षत्र यहाँ मिलता है वो पुष्य नक्षत्र है, शनिदेव का नक्षत्र है। और तीसरा नक्षत्र यहाँ मिलता है आश्लेषा, जो बुध देव का नक्षत्र है। अब देखिए, जो पुनर्वासु नक्षत्र है उसका तो एक ही चरण है, उसका जो मालिक है वो जुपिटर है और उसकी जो देवी है वो अदिति है, mother of gods. Aditi is a mother of gods. Auspicious नक्षत्र है, लेकिन पुनर्वासु नक्षत्र का संबंध रीसेटलमेंट से है। रीसेटलमेंट कब होती है इंसान की? जब इंसान एक बार बर्बाद हो जाता है। अगर पुनर्वासु में सूर्यदेव बैठे हुए हैं तो आप ये समझ लीजिए कि इस परिवार की बर्बादी एक बार हो चुकी है, बिल्कुल ये मिट्टी में मिल चुके हैं, उसके बाद ये खड़े हुए हैं या इनकी रीसेटलमेंट हुई है फैमिली की। चाहे गुरु कहीं भी बैठे हों, पुनर्वासु का जो असर है वो तो रहेगा ही रहेगा। सूर्य अगर पुनर्वासु में है और अगर गुरुदेव कहीं फंसे हुए हैं छठे, आठवें, बारहवें में, तो आप ये समझ लीजिए कि अभी भी ट्रबल्स हैं। अगर गुरुदेव कहीं अच्छे बैठे हुए हैं तो चाहे वो एक बार डिस्ट्रक्शन आई है उसके बाद वो खड़े हो गए।
और ऐसे ही अगर पुष्य नक्षत्र में या सूर्यदेव बैठे हुए हैं तो पुष्य नक्षत्र शनि का है। शनि के नक्षत्र में सूर्य को बहुत मेहनत करनी पड़ती है अपने आप को इस्टेब्लिश करने के लिए, क्योंकि शनि तो सर्वेंट्स का मालिक है, सूर्य राजा है। अब शनिदेव के नक्षत्र में बैठ जाए, शनिदेव की आस्पेक्ट आ जाए, शनिदेव के साथ बैठ जाए, तो एक ही बात है, थोड़ा सा फर्क है जरूर। लेकिन जब जब सूर्य देव शनिदेव के किसी नक्षत्र में बैठ जाता है तो शनि इंसान को बहुत रगड़ता है, मेहनत कराता है, उसे रियलिटी दिखाता है, प्रैक्टिकल लाइफ दिखाता है, उसके ट्रायल्स लेता है, फेलियर्स दिलाता है, उसके बाद जाके उसे कहीं सेटल करता है। तो ऐसे ही इसलिए पुष्य नक्षत्र के रिजल्ट्स इंसान को बयालीस साल लग जाते हैं, बयालीस साल अड़तालीस साल के बाद मिलते हैं। तो पुष्य नक्षत्र नक्षत्र बहुत अच्छा है, लेकिन result second half of the life में इसके मिलते हैं। और शनिदेव अगर बहुत अच्छे बैठे हुए तो आपको तंग कम करेंगे, और शनिदेव अगर बहुत खराब बैठे हुए तो आपकी क्लासेस अच्छी चलेंगी या लाइफ में रियल लाइफ टाइम आपके ट्रायल्स रहेंगे। पुष्य नक्षत्र में पुष्य नक्षत्र का देवता जो है वो गुरु ही है, जुपिटर ही है, लेकिन कंट्रोल शनि जी के हाथ में है। अब देखिए दोस्तों, पुष्य नक्षत्र में शनिदेव की प्लेसमेंट अच्छी होनी चाहिए, अच्छे रिजल्ट्स एट द एंड, अच्छे रिजल्ट्स लेने के लिए। शुरू के सालों में स्ट्रगल रहेगा पुष्य नक्षत्र में, हाफ ऑफ द लाइफ में काफी स्ट्रगल रहेगा, उसके बाद इंसान बहुत अच्छा एस्टैब्लिश होगा। लेकिन नक्षत्र बहुत अच्छा है पुष्य नक्षत्र, न्यूरिशमेंट का नक्षत्र है। और तीसरा नक्षत्र यहाँ मिलता आश्लेषा। आश्लेषा नक्षत्र का देवता नाग है, सर्पों का नक्षत्र है, छुपा हुआ नक्षत्र है। बुधदेव इसके स्वामी हैं, डिटी देवता इनके नागदेव हैं। देखिए आश्लेषा नक्षत्र इतनी अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन इतनी खराब भी नहीं माना जाता। ये हीलिंग का नक्षत्र है, दवाइयों का नक्षत्र है। और आश्लेषा नक्षत्र में सूर्यदेव अच्छा परफॉर्म करेंगे, थोड़े से हिडन रहेंगे, थोड़ा इंसान की पर्सनालिटी हिडन रहेगी और कुछ गुप्त तरीके से इंसान काम करता है। सीक्रेटिव नक्षत्र है ये, क्योंकि सर्प जो है ना कहीं भी कहीं भी छुप के बैठ जाते हैं, किसी भी बिल में घुस जाते हैं, तो ये सब चीजें इस नक्षत्र में मिलती हैं। इसको एट लास्ट तो हम डिस्कस नहीं कर सकते, लेकिन ये नक्षत्र बहुत अच्छा हमारे जो गुरु हैं, उन्होंने बहुत अच्छा नहीं माना सेंट्स वगैरह ने। लेकिन फिर भी मैंने देखा है काफ़ी चार्ट्स पे इस नक्षत्र में काफ़ी अच्छी चीज़ें भी मिलती हैं। हीलिंग एक्टिविटीज़ में आदमी आ जाए, मेडिकल प्रोफेशन में आ जाए, फार्मेसी में आ जाए, किसी टाइप की हीलिंग में आ जाए, चाहे वो आ, अब हमारा भी काम ये हीलिंग का ही है, आस्ट्रो हीलिंग का है। कुछ लोग रेकी में होते हैं, कुछ लोग होम्योपैथिक में होते हैं, कुछ आयुर्वेदिक में होते हैं, कुछ एलोपैथी में होते हैं, कुछ तांत्रिक विद्याओं में होते हैं। तो हीलिंग किसी भी तरह की इसी नक्षत्र से ही मिलती है। तो दोस्तों, अगर बुध देव के नक्षत्र में सूर्यदेव बैठ जाए तो बुध देव की प्लेसमेंट अगर अच्छी होगी तो यहाँ अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। इंसान बातचीत करने में अच्छा होगा लेकिन सीक्रेटिव होगा, और अपनी जो है इन क्वालिटीज की वजह से जो हमने बताई है आश्लेषा नक्षत्र की, आदमी पैसा कमाता है और इकट्ठा करता है। अब यहाँ बैठे हुए सूर्य देव देखेंगे आठवें घर को। आठवां घर ज्वाइंट एसेट्स का है। अगर सूर्य देव की डिग्निटी अच्छी है, यानी कि सूर्य देव जिस राशि में बैठे हुए हैं, चंद्र की राशि में चंद्र अच्छा है और नक्षत्र का लॉर्ड भी अच्छा है, तो यहाँ इनहेरिटेंस का योग बनेगा, ज्वाइंट एसेट्स का योग बनेगा, मैरिज की हैप्पीनेस का योग बनेगा, क्योंकि मैरिज की हैप्पीनेस सेकंड हाउस से देखते हैं, और दूसरे आदमियों की वेल्थ भी इंसान को यहाँ पर मिल जाती है। जॉइंट एसेट्स का मतलब होता है कि अपनी पत्नी के साथ आपके जो एसेट्स हैं, जो पैसा है, वो भी, उसका भी सुख आपको मिलता है। लेकिन आठवां घर ऑब्स्टेकल्स का घर है, तो ऑब्स्टेकल्स भी एक्टिवेटेड रहते हैं, तो यहाँ पर कुछ ना कुछ ऑब्स्टेकल्स रहेंगे आपको पैसा इकट्ठा करने में, संघर्ष रहेगा। लेकिन आदमी बड़ा रॉयल होगा, रीगल होगा, और उसके चेहरे पे एक चमक होगी, एक अट्रैक्शन होगी, मैग्नेटिक अट्रैक्शन होगी, और उसकी हैबिट्स जो है वो बहुत ही रॉयल टाइप हैबिट्स होंगी। छोटी बातों को नहीं सोचेगा, ब्रॉड माइंडेड होगा, क्योंकि चंद्र की राशि है सूर्य, दोनों ही रॉयल planet है, सूर्यदेव भी चंद्रदेव भी। तो यहाँ पर कुल मिला के ये प्लेसमेंट अच्छी कही जा सकती है, लेकिन एक संघर्ष करने के बाद ही इंसान को अच्छे फल मिलते हैं। तो दोस्तों, this is all for the day. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है। If you are liking our channel, please try to subscribe our channel immediately so that we should be motivated to upload more and more videos. ये इस वीडियो में काफ़ी देरी हो गई है, कुछ गैप आ गया है। अब हम रेगुलरली वीडियोस इशू करेंगे। एक्चुअली मैं कुछ ट्रैवल कर रहा था और करीब दस एक दिन तक ट्रैवलिंग में था, जिसकी वजह से काम भी काफ़ी बढ़ गया था और वीडियोस भी नहीं बना पाए। तो दोस्तों, कोशिश करते हैं कि अब रेगुलर वीडियोस बनाएं और आप इसका फ़ायदा उठाएं। Take care of yourself and your family. Will see you soon. Goodbye.